हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। I hope आप सब बहुत ही अच्छे से होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग के लिए ग्वार फली की सब्जी की रेसिपी लेकर आई हूँ। इंग्लिश में इसे Cluster beans भी कहते हैं। फ्रेंड्स, ज़्यादातर लोग ग्वार फली की सब्जी पसंद नहीं करते, लेकिन आज मैं बहुत ही इजी तरीके से बहुत ही मज़ेदार ग्वार फली की सब्जी आप लोग के लिए बनाऊंगी। और फ्रेंड्स, ग्वार फली को खाने से बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स भी होते हैं, जैसे कि ग्वार फली का सेवन करने से मोटापा दूर होता है, कब्ज को दूर रखता है, कोलेस्ट्रॉल को नियंत्रण रखता है। ऐसे ढेर सारे हेल्थ बेनिफिट्स है ग्वार फली का सेवन करने के। तो फ्रेंड्स, चलिए मज़ेदार सी और चटपटी ग्वार फली की सब्जी बनाना शुरू करते हैं। ग्वार फली की सब्जी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 250 ग्राम के करीब ग्वार फली लिया है। इसे अच्छे से मैंने धो लिया है और इसे इस टुकड़े में कट कर लेना है। तो फ्रेंड्स, इसे कैसे कट करते हैं मैं आपको दिखाती हूँ। इसके साइड वाले पार्ट को इस तरीके से हमें हटा देना है। इसमें थोड़े रेसे होते हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। फ्रेंड्स, ग्वार फली दो टाइप की होती हैं, जैसे कि एक बड़े साइज में आती है और ये छोटी वाली है। ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है फ्रेंड्स, इसमें कम रेसे निकलते हैं। तो इस तरीके से हम इसके रेसे निकाल के इसे अच्छे से कट कर लेना है। तो इधर मैंने सारी ग्वार फली को कट कर लिया है और कट करने के बाद भी फ्रेंड्स हमें इसे अच्छे से एक बार धो लेना है। धोने के बाद चलते हैं हम गैस की तरफ। इधर मैंने पैन में पानी गर्म होने के लिए रख दिया था। जब थोड़ा सा पानी गर्म हो जाए तब हम इसमें सारी ग्वार फली डालेंगे। सारी ग्वार फली डालने के बाद इसे हमें 10 से 15 मिनट के लिए अच्छे से बॉईल करना है। तो इसे एक बार हम मिक्स कर लेते हैं और इसे बहुत ही बढ़िया से हम 10 से 15 मिनट के लिए उबाल लेंगे। फ्रेंड्स, आप चाहें तो कुकर में भी इसे बॉईल कर सकते हैं। तो इधर 10 से 15 मिनट होने को जा रहा है। तो इधर आप देख सकते हैं ये काफ़ी सॉफ्ट भी हो गया है। तब हम गैस को ऑफ कर देते हैं। इधर मैंने एक इस तरीके का छन्नी लिया है। आप कोई सा भी जाली वाले बर्तन में इसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैंने सारी ग्वार फली को इसमें ट्रांसफ़र कर दिया है और इसका जो पानी है इसे हमें फेंकना नहीं है, हम इसे सब्जी में यूज़ करेंगे। तो इधर जब तक ग्वार फली ठंडी हो रही है, चलिए हम सब्जी बनाने की बाकी की तैयारी कर लेते हैं। तो इधर मैंने कढ़ाई को गर्म कर लिया है। गैस का फ्लेम हमें लो टू मीडियम पे रखना है फ्रेंड्स। एक बड़े चम्मच के करीब मैंने इसमें सरसों का तेल डाला है। आप अपनी पसंद की कोई से भी कुकिंग ऑयल में इसे बना सकते हैं। तड़के में हम डालेंगे तेजपत्ता, जीरा, अजवाइन और हींग और इसे अच्छे से हम भून लेंगे। जैसे ही जीरा का कलर चेंज हो जाए तब हम इसमें डालेंगे एक बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज को भी हम सुनहरा होने तक भूनेंगे।
फ्रेंड्स, जैसे ही प्याज का कलर चेंज हो जाए तब हम इसमें डालेंगे दो बड़े साइज़ के रफली कटे हुए टमाटर। टमाटर डालने के बाद इसमें हम तुरंत नमक डालेंगे, इससे टमाटर हमारा बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाएगा। तो अभी हम थोड़ा सा ही नमक डालेंगे। तो इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं और प्याज टमाटर को अच्छे से सॉफ्ट होने तक हमें भूनना है। इधर हमारा प्याज टमाटर सॉफ्ट हो रहा है, इसी के साथ हम डालेंगे एक चम्मच भर के लहसुन अदरक का पेस्ट और इसे डालने के बाद हम अच्छे से इसके साथ ही मिक्स कर लेंगे। पूरे प्रोसेस में गैस का फ्लेम लो टू मीडियम पे रखना है। तो इस तरीके से हम लगातार चलाते हुए टमाटर और प्याज को सॉफ्ट कर लेंगे। थोड़ी देर में देखेंगे कि टमाटर और प्याज हमारा बहुत ही सॉफ्ट हो गया है। तब हम इसमें डालेंगे ग्वार फली। ग्वार फली आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कितना सॉफ्ट हो गया है, ये देखिए बहुत ही बढ़िया से बॉयल हो गया है। तब हम इसमें सारी ग्वार फली डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ी देर इसे भूनेंगे। इसके साथ ही हम इसमें डालेंगे कुछ सूखे मसाले जैसे कि हल्दी पाउडर, सब्जी मसाला, कश्मीरी लाल मिर्च, धनिया पाउडर और गरम मसाला, स्वाद के अनुसार नमक। इन सारे मसालों को मैंने छोटे चम्मच से एक चम्मच लिया है। इसी टाइम पे डाल देंगे हम चार से पाँच हरी मिर्च को बीच से कट करके और इसे लगातार चलाते हुए हमें भूनना है। तो लगातार चलाते हुए कम से कम दो मिनट के लिए इसे मैंने अच्छे से भून लिया है। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, लगभग हमारी ग्वार फली की सब्जी बनकर तैयार हो गई है। तो इस तरीके से आप थोड़ी देर और पका के ग्वार फली की सूखी सब्जी भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे जो मैंने ग्वार फली का पानी बॉईल किया हुआ पानी था वो हम इसमें ऐड करेंगे। अब हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद तीन से चार मिनट के लिए हम इसे ढक के लो टू मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। फ्रेंड्स, आपको ग्वार फली की सूखी सब्जी बनानी है या फिर इस तरीके से ग्रेवी वाली सब्जी बनानी है तो आप अपने अकॉर्डिंग पानी इसमें कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और बीच-बीच में सब्जी को हमें चलाते रहना है, चेक करते रहना है। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए ताकि मेरी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो अब हम इसमें डालेंगे एक छोटे चम्मच के करीब कसूरी मेथी। कसूरी मेथी डालने के बाद इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसे हमें एक मिनट के लिए ढक के पकाना है। एक मिनट बाद हम चेक करेंगे तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, सब्जी के ऊपर जो ऑयल है सेपरेट हो गया है, यानी कि हमारी सब्जी एकदम बनकर तैयार है। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे और इसे एकदम फ्रेश हरे धनिया से गार्निश कर लेते हैं। गार्निश करने के बाद इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ग्वार फली की सब्जी को बनाना कितना आसान है और ये मिनटों में बनके तैयार हो जाता है। और यकीन मानिए फ्रेंड्स, अगर आप मेरे तरीके से ग्वार फली की सब्जी बनाएंगे ना तो आप दो की जगह चार रोटी खा जाएंगे, ये मैं यकीन के साथ कहती हूँ। और घर में आपके सबको ये सब्जी बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। जिसको ग्वार फली खाना नहीं पसंद है वो भी खाना शुरू कर देंगे। तो इसे हम लाल मिर्च से डेकोरेट कर लेते हैं ताकि ये देखने में बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग लगे।
तो फ्रेंड्स, आपको ये ग्वार फली की सब्ज़ी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में फ्रेंड्स, ताकि मेरा मनोबल बढ़े और मैं कोशिश करूँ ऐसी यूनिक, मज़ेदार और Healthy recipe आप लोग के लिए लेकर आऊँ। फ्रेंड्स, आप ये ग्वार फली की सब्ज़ी रोटी, पूरी, पराठे, प्लेन राइस के साथ खाइए, ये सभी के साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स आपको ये ग्वार फली की सब्ज़ी की रेसिपी बहुत ही ज़्यादा पसंद आई हो। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.